नमस्कार, capital TV का खास शो यूपी का दंगल देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। यूपी विधानसभा चुनाव को देश का सबसे महत्वपूर्ण चुनाव माना जाता है और इस चुनाव को लेकर सभी दलों ने अपनी तैयारियां लगभग पूरी कर ली हैं। इस चुनाव में योगी आदित्यनाथ दोबारा सीएम बनने में कामयाब हो पाएंगे या अखिलेश यादव बाजी मार ले जाएंगे, ये सवाल सभी के मन में है। चुनाव में किसकी जीत होगी, किसकी होगी हार, opinion poll से काफी कुछ साफ होता नजर आ रहा है और आज हम आपके लिए फाइनल opinion poll का रिजल्ट लेकर आए हैं। तो आज यूपी के दंगल में इसी पर चर्चा करेंगे। चर्चा के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
कई तरह के opinion poll किए गए, आज हम आपसे चर्चा करेंगे Zee News के design box final opinion poll की। ये opinion poll तो ये कह रहा है कि बीजेपी को 241 से दो सीट, वोटिंग परसेंटेज की बात करें तो 41 परसेंट और समाजवादी पार्टी की बात करें तो 130 से 151 सीट, 34 फीसदी इनके हिसाब से बताया जा रहा है। इस पे क्या कहेंगे आप?
देखिए, सबसे पहले तो आज सरस्वती पूजा है तो सबको उसकी बधाई। और आज मैं ट्वीट देख रहा था समाजवादी पार्टी की तरफ से ऑफिशियल ट्विटर हैंडल पे वसंत पंचमी की बधाई भी दी गई, लेकिन सरस्वती पूजा का नाम नहीं।
हम्म, हम्म,
राजनीति इशारों में होती है।
जी,
पहला दो फेज समाजवादी पार्टी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है और उसके लिए आज हम लोग एक अलग से वेस्टर्न यूपी के लिए वीडियो भी बनाएंगे।
जी,
लेकिन ये जो पूरे उत्तर प्रदेश का जो माहौल नजर आ रहा है और सारे ये सिर्फ जी डिजाइन बॉक्स ही नहीं, जितनी भी जो सर्वेज हो रहे हैं सब भारतीय जनता पार्टी को 39 से 41% वोट्स दे रहे हैं।
जी,
मेरा ये मानना है कि ये चुनाव ऑलरेडी बायपोलर हो चुका है। बायपोलर का मतलब ये हुआ कि आमने सामने की लड़ाई है अखिलेश यादव और योगी आदित्यनाथ पे।
जी,
बायपोलर का मतलब है कि समाजवादी पार्टी वर्सेस बीजेपी का सीधे सीधे टक्कर है। अब ऐसी स्थिति में जो वोट परसेंटेज है उसका क्या रोल होता है?
पिछली बार की अगर हम बात करें तो यही 41 परसेंट के आसपास भारतीय जनता पार्टी को वोट्स मिले थे।
जी।
और पिछली बार ये यूपी के दो लड़के जो लड़ रहे थे उनको 31 परसेंट वोट आया था, ठीक।
जी। जी।
और करीब 24 परसेंट के आसपास, 20 के आस, 24 के आसपास मायावती ने भी वोट्स लिए थे। मतलब पिछली बार मोटा मोटी एक त्रिकोणीय मसला चल रहा था और इसलिए जो सीटें आई वो कई लोगों को बाकायदा अचंभित करके कि 325 सीटें बीजेपी के पास और ये लोग 31 फीसदी पाकर भी 55 सीटों पर सिमट गए।
जी।
मायावती 24 परसेंट लाई लेकिन डबल डिजिट में नहीं पहुंच सकी।
जी।
अब इसका मतलब क्या है? और मोटा मोटी अभी भी अगर आप देखें तो वोट परसेंटेज क्या बता रही हैं आप? इकतालीस परसेंट, समाजवादी पार्टी को चौंतीस, थर्टी फोर परसेंट।
जी। थर्टी फोर।
तो ये मसला तो कहीं जाता हुआ दिख नहीं रहा।
जी।
जो लोग ये कह रहे हैं कि जमीन पे बड़ा टफ कंपटीशन है, टफ कंपटीशन है, वो क्यों कह रहे हैं समझ में नहीं आ रही थी। इसका मतलब ही तो हवा में सब कुछ चल रहा है। अगर सर्वे जेन्युइन है तो इसका मतलब ये है कि जमीन में कुछ नहीं बदला है। और मैं आपको एक बात और बता दूं, अगर एंटी इनकम्बेंसी होती है कि कोई सरकार के खिलाफ हवा चल रही हो तो वो सर्वे में परिलक्षित होता ही होता है।
जी।
आपको मैं एक एग्जाम्पल देता हूं। 2019 का चुनाव, सारे सर्वेज को आप देख लें, सारे सर्वेज ये कह रहे थे कि जो एनडीए है, बीजेपी नहीं, एनडीए, वो 230 235 से ज्यादा नहीं जा सकता।
जी।
बहुमत आने का तो सवाल नहीं, किसी सर्वे ने बहुमत नहीं दिया, किसी एग्जिट पोल ने भी एक दो को छोड़ के किसी ने यह दावा तक नहीं किया कि मोदी सरकार को वापस जनता चुन के भेज रही है।
जी।
300 की तो बात ही छोड़ दीजिए, बीजेपी की सीटें 300 क्रॉस कर जाए ये चुनाव से पहले कोई बोल ही नहीं रहा था। क्या हुआ?
कौन सा कमाल हुआ था? तो कमाल ये हुआ था कि देखिए, ये जो सर्वे करने वाले लोग होते हैं, they do not venture out into very discreet और लोकल रूरल इलाकों में, जहां बहुत दूर जाके नहीं करते। ज्यादा से ज्यादा ये अर्बन सेंटर्स पे करते हैं और ज्यादा से ज्यादा ये ब्लॉक लेवल तक जाते हैं। गांव के अंदर घुस के सर्वे करना वो नहीं करते, ये फिजिकली पॉसिबल भी नहीं है। और भारतीय जनता पार्टी ने क्या किया है इस दौरान कि जो गांव में जो गरीब तबका है, जिसने आज तक सरकारी योजनाओं का फायदा कभी देखा नहीं था, जिनके नाम से पैसे तो आते थे, अनाज तो आता था, लेकिन सब दलाल, अधिकारी, नेता सब चट कर जाते थे, लूट मची हुई थी।
जी, फायदा नहीं।
तो वो एक बड़ा सेक्शन इस सर्वे से, इस तरह के तमाम सर्वे से वो गायब रहता है। अब उसके बावजूद ये 41%, 34% का गैप नजर आ रहा है। तो एक और इसमें नया एलिमेंट है, वो एलिमेंट ये है कि अगर ट्रायंगुलर फाइट है तो सीटें इस हिसाब से नहीं आएंगी, और अगर वन टू वन है, फिर मैं ये कह रहा हूं कि ये चुनाव ऑलरेडी बीजेपी वर्सेस समाजवादी पार्टी है, और अगर वन टू वन है, अभी डिफरेंस कितने वोट का पड़ रहा है, ये सात परसेंट का डिफरेंस पड़ रहा है। सात परसेंट के डिफरेंस में तो आसमान जमीन का फर्क हो जाएगा। समाजवादी पार्टी अगर चौंतीस परसेंट वोट लाती है और बीजेपी इकतालीस परसेंट वोट लाती है, समाजवादी पार्टी डबल डिजिट में नहीं जा पाएगी। ये मेरे इस वीडियो को और मेरे इस कथन को नोट करके रख ले कि अगर सेवन परसेंट का डिफरेंस है तो भारतीय जनता पार्टी साढ़े तीन सौ सीट लेकर के आएगी और ये लोग सौ के अंदर पूरी तरह से बुक हो जाएंगे। और अगर हम इसको और भी रैशनलाइज कर दें तो 300 प्लस पिछले बार कितनी सीट तो कहीं नहीं जा रहा, पिछले बार भी इतने ही वोट्स थे और इस बार चूंकि ये मामला आमने सामने का है तो सीटें और ज़्यादा बढ़ जाएंगी अगर ये वन टू वन है। मैं बार बार कह रहा हूं, इस तरह के मुकाबले के लिए आपको बड़े गौर से दिल्ली के आंकड़ों को देखना चाहिए।
जी बिल्कुल, दूसरी पार्टियों की भी बात कर लेते हैं। दूसरी पार्टियां कहाँ खो गई, परफॉर्मेंस बिल्कुल जीरो नजर आ रहा है। बीएसपी की बात करें तो सिर्फ बारह फीसदी, जिसमें से चार से नौ सीट का अनुमान लगाया जा रहा है। वहीं कांग्रेस सिर्फ और सिर्फ छः फीसदी, जिसमें से तीन और सात सीट बस।
मैं इसलिए मैंने कहा, अच्छा किया आपने ये सवाल बीएसपी को लेकर के उठाया।
एक दिक्कत है सर्वेज में, जो मैंने कहा कि चूंकि ये सर्वे अर्बन सेंटर्स और ज़्यादा से ज़्यादा ये ब्लॉक लेवल तक जाकर के ये सर्वे कर पाते हैं, दूर दराज गांव में वो नहीं कर पाते हैं।
जी। नहीं कर पाते।
तो सर्वेज में आप हमेशा देखेंगी कि वो बीएसपी का जो हार्डकोर वोटर है, जो गांव में दलित बस्तियों में रहता है, बिल्कुल ही गरीबी स्थिति में रहता है, जो सर्वे वाले का सवाल का जवाब भी ढंग से नहीं दे सकता,
जी।
सर्वे वाले जो सवाल पूछेंगे उनको समझ में नहीं आएगा, जो रात के अंधेरे में भी जाकर के हाथी को वोट करके आते हैं, हार्डकोर वोटर्स हैं मायावती के।
जी।
इतना जो सारे लोग जो मायावती को बिल्कुल कम आंक रहे हैं, वो ठीक है कि पिछली बार की तरह वो पूरी तरह से एग्रेसिव नहीं है, जिस तरह से वो आ, उन्होंने उनका पूरा जो प्रचार तंत्र रहा है, प्रचार प्रसार का जो तरीका रहा है कोविड की वजह से, या फिर क्योंकि सोशल मीडिया में तो वो नज़र नहीं आएंगी, उनके वोटर्स सोशल मीडिया पे नहीं है, उनके वोटर्स के पास फ़ोन नहीं है, उनके वोटर्स के पास उस तरह का वो इतने ज़्यादा इसको कह सकते हैं कि सामने आकर के अपनी बातों को रखने वाले लोग नहीं हैं।
जी। जी।
तो ये जो सर्वे है वो उसमें एक डिमेरिट ये भी नज़र आ रहा है। तो कहने का मतलब ये है कि जिस वजह से ये सारे सर्वेस पिछली बार भी हुआ था, 2019 में मैंने यही कहा कि वो पहुंच नहीं पाए और अचानक से सब कुछ हो गया। कई सारे सर्वेस बिहार में लालू प्रसाद यादव के बेटे को जिता रहे थे, यही एरर था, क्योंकि हम लोग वहां बिहार को हम लोगों ने भी बहुत एक्सटेंसिवली कवर किया था, हम लोग खुद ज़मीन पे वहां जाके ग्राउंड में जाकर के रिपोर्ट कर रहे थे। तो गांव-गांव में जिसके पास टीवी नहीं, जिसके पास फोन नहीं, जिसके पास अखबार पढ़ने का कोई तरीका नहीं, जो बिल्कुल न्यूज़ और मीडिया प्रचार तंत्र से बिल्कुल अलग थलग, एक ही नाम उनको पता है, नीतीश कुमार भी नहीं। किसको वोट दोगे दादी, तो सीधे वो बोलते थे मोदी,
जी।
उसके अलावा कोई नहीं। तो ये जो सर्वे जो आ रहे हैं, ये सर्वेज बहुत ही ज़्यादा चिंताजनक स्थिति बता रहा है।
जी।
किसके लिए? समाजवादी पार्टी के लिए।
जी।
और अगर यही ट्रेंड रहा, क्योंकि नाउ अब बहुत ही आप क्रूशियल जंक्चर पे पहुंच गए हैं, पहला दो फेज, दो दिन तीन दिन के बाद प्रचार प्रसार भी बंद हो जाएगा, दस तारीख को पहली वोटिंग होनी है।
और जो माहौल अभी दिख रहा है वो माहौल भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में है और माहौल देखकर वोट करने वाले वो 20% लोग होते हैं जिनको लगता है कि भाई जो जीत रहा है उसी को वोट दे दो, अपना वोट हम बर्बाद नहीं करेंगे।
जी
तो ये सर्वे इस हिसाब से इसको आप इंटरप्रेट कर सकते
बिल्कुल, यूपी के दंगल में मुख्यमंत्री की कुर्सी पे विराजमान होते हुए तो बस योगी आदित्यनाथ ही नजर आ रहे हैं, अखिलेश तो दूर दूर तक नहीं है। योगी आदित्यनाथ को 47% लोगों की पहली पसंद बताया जा रहा है।
हैं। 47 is a huge number. अब आप, अगर आप देखें जो सर्वे करने वाले होते हैं वो सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हैं कि भाई आप 20-22% मुस्लिम्स को भी आप कवर करें, जो अपोनेंट का जो वोट बैंक है उसको भी आप ध्यान में रख करके। 47% चार दिन के बाद पोलिंग होनी है और आपका जो नियरेस्ट प्रतिद्वंदी है वो कहां तक है, वो 34%,
जी। 34 जी।
मतलब पंद्रह चौदह परसेंट के आसपास का डिफरेंस है।
जी।
चौदह परसेंट का ये जो फासला है, ये फासला बता रहा है कि योगी आदित्यनाथ पर से मुख्यमंत्री के खिलाफ कोई नाराजगी नहीं है।
जी।
और जो चैलेंजर है वो चैलेंजर अपने आप को, अब देखिए डिफरेंस कम से कम आप ये कहें कि टफ कंपटीशन तब होता है जब डिफरेंस पाँच परसेंट सात परसेंट का हो, चार परसेंट का हो, तो बात समझ में भी आती है।
जी।
लेकिन अगर चौदह चौदह परसेंट का डिफरेंस नजर आ रहा है, ये तो बड़ा डिफिकल्ट हो जाएगा अखिलेश यादव के लिए।
हम्म।
और जैसे जैसे समय बीत रहा है, अखिलेश यादव के प्रचार तंत्र में वो आप ये समझिए, हर आज सुना जयंत चौधरी चले गए इलेक्शन कमीशन के पास कि उनके नाम से कोई पोस्ट कर रहा है।
हम्म। जी।
भाई आप लोग भी पोस्ट कर रहे हो, सारे लोग जो है वो अफवाह फैला रहे हैं सोशल मीडिया के ऊपर, इसमें कोई पीछे नहीं है। आप सोशल मीडिया की लड़ाई में आप बैकफुट पे आ गए हो। वहां भारतीय जनता पार्टी के पास रिसोर्सेज हैं, लोग हैं, अपने मन से काम करने वाले भी लोग हैं, तो ये दिक्कत है। और दूसरी दिक्कत मैं आपको बता दूं, आगे चल कर के और भी ये बड़ी दिक्कत का सामना करना पड़ेगा कि जो जितनी छोटी-छोटी पार्टियां हैं उनके पास तो ये सोशल मीडिया और इस सब का तंत्र ही नहीं है। वो लोग अपने जो उम्मीदवार हैं उनके लिए कैसे प्रचार प्रसार करेंगे, जो कास्ट के नाम पे, इसके नाम पे, इधर का सेटिंग उधर का सेटिंग, तो ये तो बड़ी दिक्कत हो रही है। अखिलेश यादव के पास अगर इतना भी रहता कि भाई लोग रैलियां कर रहे होते, ये कर रहे होते, एक माहौल बनता है उससे।
जी।
रोड शो से माहौल नहीं बनता। मीडिया में भी हर जगह आप देखिए उनके पास ज्यादा लोग हैं। बीजे होता क्या कि अब प्रचार प्रसार का माध्यम क्या रह गया, सोशल मीडिया हो गया और फिर टेलीविजन हो गया। टेलीविजन पे ये लड़ाई ही जो है वो बहुत ही लॉपसाइडेड है। वो सिंपली भारतीय जनता पार्टी का जो है वो उसमें जो है वर्चस्व है। एक तो सरकार है उसकी वजह से भी होता है। दूसरी बात जो सबसे अहम चीज़ है, जो सबसे मूल बात है, वो ये है कि आपके पास तीन ऐसे लीडर हैं
जी।
जो कहीं भी जाएंगे वो मीडिया को उसे उन्हें दिखाना मजबूरी है। मजबूरी क्यों है? मजबूरी इसलिए है क्योंकि वो टीआरपी देता है। एक ने दिखाना शुरू किया, बाकी सबको दिखाना, वो बाकी वो आप इधर उधर जा ही नहीं सकते। प्रधानमंत्री मोदी हैं, अमित शाह हैं, योगी आदित्यनाथ हैं। अब बाकी को मैं छोड़ दे रहा हूं कि भाई राजनाथ सिंह हो या और भी स्मृति ईरानी हो, बड़े-बड़े और भी लीडर्स हैं, इनको आप छोड़ भी दीजिए। अमित शाह, योगी आदित्यनाथ, प्रधानमंत्री मोदी ये फील्ड के ऊपर कैंपेन कर रहे हो, कोई रैली कर रहे हो, कहीं वो रोड शो कर रहे होंगे, कौन टेलीविजन वाला नहीं दिखाएगा?
जी।
वो तो मजबूरी है, अदरवाइज उसकी टीआरपी चली जाएगी, उसको कोई देखेगा ही नहीं। मायावती कर नहीं रही। दूसरा, क्या अब ये सोचिए राजभर करे, राजभर अगर वो रोड शो करेगा, वो रैली करेगा, भाई हम लोग 20 साल से इस इंडस्ट्री में हैं, टेलीविजन में, आप दिखाएंगी राजभर के वो लाइव?
बिल्कुल नहीं।
आंटी अनलेस पैसे वैसे देकर के आपने नहीं किया हो, अदरवाइज कोई नहीं दिखाएगा। क्यों दिखाएगा? दर्शकों को भगाना है थोड़ी। एक बच गया अखिलेश यादव।
जी।
अब अखिलेश यादव एक तरफ, अखिलेश यादव अकेले वो जा रहे हैं, उनको जहां जा रहे हैं उनको दिखाया जा रहा है, दिखाना भी चाहिए। लेकिन वन इस टू थ्री की लड़ाई हो गई।
जी।
वो तीन तीन जगह वो उनका लाइव चलता है, आप एक जगह रहते हैं। और दूसरा, इनफैक्ट जयंत चौधरी को भी कोई लाइव नहीं दिखा रहा।
जी।
तो एक तो प्रचार का जो माध्यम बच गया है अकेला, television, social media.
जी।
Social media में उनके पास ऑलरेडी पहले से पूरा उनकी पूरी तैयारी है, प्रचार प्रसार जहां तक है। दूसरा मीडिया, मीडिया के जरिए अखिलेश यादव की बात कम लग लोगों तक पहुंच पा रही है और इनके जरिए जो है तीन तीन बड़े बड़े जो लीडर्स हैं उसके जरिए जो है हर जगह पर। तो ये इलेक्शन किसी भी माने हर हिसाब से ये मुझे तो साफ साफ दिख रहा है कि भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में सारी चीज़ें हो रही हैं।
जी जी बिल्कुल, बिल्कुल आपने सही कहा। बीजेपी के पास कई बड़े-बड़े चेहरे हैं जिसका फायदा उन्हें चुनाव में जरूर मिलेगा। एक आखिरी सवाल मेरा आपसे है, अगर बीजेपी और समाजवादी पार्टी की बात छोड़ दे, बीएसपी और कांग्रेस की बात करें, कांग्रेस की तरफ से बहुत ज़्यादा प्रचार प्रसार किया गया, मायावती ज़्यादा नज़र नहीं आई, ना ही वो सोशल मीडिया में एक्टिव है, लेकिन पहली पसंद मायावती ही बताई जा रही, सीट्स भी ज़्यादा मायावती को ही क्यों आ रहे हैं?
देखिए, मायावती एक बड़ी लीडर है, वो कोई नॉर्मल लीडर नहीं है। यदा कदा इस तरह की कोई महिला, वो भी दलित परिवार से उठ के इतनी बड़ी शख्सियत बनती है और वो एक ऐतिहासिक महिला है, ये एकदम ध्यान में रखिएगा कोई भी आदमी।
जी।
मायावती भले डाउन है अभी, लेकिन उससे उनकी राजनीति का आकलन नहीं किया जा सकता। मायावती के पास जितने अपने हार्डकोर वोटर्स हैं उसका मैच न कांग्रेस पार्टी कर सकती है न समाजवादी पार्टी कर सकती है।
जी।
This much I must tell you कि वो समाजवादी पार्टी के साथ क्या है। समाजवादी पार्टी चूंकि वो भारतीय जनता पार्टी से लड़ती हुई नजर आ रही है, मुस्लिम वोट जो है बीस परसेंट के आसपास वो एन ब्लॉक वो समाजवादी पार्टी के पीछे चला गया।
जी।
This is the only thing जो मैं शुरू से कह रहा था जब दंगल हम लोगों ने शुरू किया था कि मुसलमान तो वही वोट करेगा जो भारतीय जनता पार्टी को हराए। मुसलमान अपने लिए वोट नहीं करता, मुसलमान भारतीय जनता पार्टी को हराने के लिए वोट करता है।
जी।
और जो कोई भी पार्टी जो बीजेपी से बिल्कुल लड़ती हुई नजर आती है, को हराती हुई नजर आती है, पूरा मुस्लिम वोटर्स जो है वो उसके पीछे चला जाता है। मायावती को यह प्रूव करना था चुनाव से पहले, छह महीना पहले, कि she is the only one who could fight BJP, वो साबित नहीं कर सकी, इसलिए मुस्लिम वोट जो है वो पीछे चला गया। मुस्लिम वोट पीछे गया, लेकिन मायावती का जो अपना आधार है उसमें कुछ तो कुछ दलित जातियों का तो कुछ पलायन हुआ है, अदरवाइज मोर और लेस वो एक इंटैक्ट, एक जिसको कह सकते हैं कि मायावती अपने नाम से लोगों को लेकर के आती है। प्रियंका वाड्रा और दूसरे इस तरह के लीडर जो हैं,
जी।
they are no match.
जी, अब तो लोग इनको टूरिस्ट नेता कहने लगे हैं।
और बिल्कुल बिल्कुल ही कहेंगे वो।
<laughs>
आप देखिए, ये मायावती से आप प्रियंका वाड्रा का कोई यूपी के अंदर तो आप कोई मैच नहीं है।
जी।
मायावती के पैर के नाखून के बराबर नहीं है प्रियंका वाड्रा, उनकी शख्सियत जो राजनीति में जो उन्होंने अचीव किया है। तो ये कहानी है। वैसे मैं आपको बता दूं, चुनाव आते हैं जाते हैं, कोई पार्टी दो बार जीत जाए, तीन बार जीत जाए, तीन बार हार जाए, उससे कोई जिसको कह सकते हैं कि फाइनल कंक्लूजन नहीं निकाला जा सकता।
जी। जी।
यही बीजेपी 2009 में फोर्थ नंबर की पार्टी थी यूपी के अंदर। यही कांग्रेस पार्टी 2009 के लोकसभा चुनाव में नंबर वन पार्टी थी। आप ये फर्क समझिए। पिछली बार ही लोकसभा में 2019 में मायावती को ज्यादा वोट्स आए। तो ये सारी चीजें हैं अपनी जगह पे हैं, लेकिन जो अभी हम लोग एनालाइज कर रहे हैं कि जो सर्वे क्या कह रहा है, सर्वे एक ही चीज कह रहा है, बाबा इज बैक, अपने चीफ मिनिस्टर के चैम्बर में वो वापस बैठेंगे।
बिल्कुल, और सरस्वती माँ का आशीर्वाद भी मिल रहा है आपको। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया बातचीत के लिए।
धन्यवाद।
तो इस सर्वे के मुताबिक बीजेपी एक बार फिर से सत्ता में काबिज होने जा रही है। बता दें कि उत्तर प्रदेश में 403 विधानसभा सीटों पर सात चरणों में मतदान होने हैं। 10 फरवरी, 14 फरवरी, 20 फरवरी, 23 फरवरी, 27 फरवरी, 3 मार्च और 7 मार्च को राज्य में मतदान होने हैं, जबकि मतों की गिनती 10 मार्च को होगी। और opinion poll के मुताबिक बीजेपी एक बार फिर अपना पुराना करिश्मा दोहराने में कामयाब नजर आ रही है। इस opinion poll पर आपकी क्या कुछ राय है, कमेंट करके जरूर बताएं। हमारे इस खास शो यूपी के दंगल में फिलहाल इतना ही। तमाम खबरों के लिए देखते रहिए कैपिटल टीवी का ही चैनल capital TV Uttar Pradesh. नमस्कार।